हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में ssc mts के हज़ारों कैंडिडेट के मार्क्स के आधार पर शिफ्ट वाइज एवरेज स्कोर निकाला गया है। उसी शिफ्ट वाइज एवरेज स्कोर के आधार पर देखने वाले हैं कि कौन सी इजी शिफ्ट है, कौन सी इजी टू मॉडरेट शिफ्ट है, कौन सा मॉडरेट शिफ्ट है, कौन सा मॉडरेट टू हार्ड शिफ्ट है एवं कौन सा हार्ड शिफ्ट है। इसके बाद जानने वाले हैं कि इजी शिफ्ट वाले के कितने नंबर बढ़ सकते हैं, मॉडरेट शिफ्ट वाले के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद कितने नंबर बढ़ सकते हैं, इजी टू मॉडरेट वाले के, मॉडरेट टू हार्ड वाले के और हार्ड शिफ्ट वाले के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद कितने नंबर बढ़ सकते हैं। इसके बारे में भी आप सभी को इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली, इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ssc mts के हज़ारों कैंडिडेट के मार्क्स के आधार पर सभी शिफ्ट का एनालिसिस किया गया है और सभी शिफ्ट के एवरेज स्कोर के आधार पर ssc mts के सभी शिफ्ट को कुल 5 तरह की शिफ्ट में बांटा गया है। सबसे पहले आप सभी को इजी शिफ्ट के बारे में जानकारी देने वाले, उसके बाद इजी टू मॉडरेट शिफ्ट के बारे में, उसके बाद मॉडरेट शिफ्ट के बारे में, उसके बाद मॉडरेट टू हार्ड शिफ्ट के बारे में और अंत में जानने वाले हैं कि ssc mts में कौन कौन से हार्ड शिफ्ट है और उसके बाद जानने वाले हैं कि इजी शिफ्ट वाले के कितने नंबर बढ़ सकते हैं, इजी टू मॉडरेट वाले के कितने नंबर बढ़ सकते हैं, मॉडरेट शिफ्ट वाले के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद कितने नंबर बढ़ सकते हैं, मॉडरेट टू हार्ड वाले के और हार्ड शिफ्ट वाले के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद कितने नंबर बढ़ सकते हैं, इसके बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले इजी शिफ्ट के बारे में जानते हैं कि ssc mts में कौन कौन से इजी शिफ्ट थे। तो इजी शिफ्ट में आप सभी के 16 मई के सेकेंड शिफ्ट है और 18 मई के थर्ड शिफ्ट है। तो ये दो शिफ्ट है जो कि सबसे इजी शिफ्ट है। उसके बाद आप सभी इजी टू मॉडरेट शिफ्ट देख सकते हैं कि ssc mts exam में कौन से इजी टू मॉडरेट शिफ्ट है। तो इजी टू मॉडरेट शिफ्ट में आप सभी के 2 मई के सेकेंड शिफ्ट है, 2 मई का थर्ड शिफ्ट है, 4 मई का सेकेंड शिफ्ट है, उसके बाद 8 मई का फर्स्ट शिफ्ट है, 8 मई का सेकेंड शिफ्ट है, 10 मई का सेकेंड शिफ्ट है, उसके बाद आप सभी के 15 मई के फर्स्ट शिफ्ट है, 13 जून के फर्स्ट शिफ्ट है। तो ये सभी shift easy to moderate shift थे। उसके बाद आप सभी मॉडरेट शिफ्ट के बारे में देख सकते हैं कि कौन कौन से मॉडरेट शिफ्ट थे। तो मॉडरेट शिफ्ट में आप सभी के 3 मई के सेकेंड शिफ्ट है, 8 मई के थर्ड शिफ्ट है, 9 मई के सेकेंड शिफ्ट है, 11 मई के सेकेंड शिफ्ट है। उसके बाद आप सभी का 11 मई का थर्ड शिफ्ट है, 15 मई का सेकेंड शिफ्ट है, 16 मई का फर्स्ट शिफ्ट है, 17 मई का फर्स्ट शिफ्ट है। उसके बाद आप सभी के 17 मई के थर्ड शिफ्ट है, 18 मई के सेकेंड शिफ्ट है, 19 मई के सेकेंड शिफ्ट है। उसके बाद 19 मई के थर्ड शिफ्ट है, 14 जून के थर्ड शिफ्ट है, 15 जून के फर्स्ट शिफ्ट है।
15 जून का थर्ड शिफ्ट है, 16 जून का थर्ड शिफ्ट है, 19 जून का फर्स्ट शिफ्ट है। तो ये सभी शिफ्ट आप सभी के मॉडरेट शिफ्ट थे। अब आप सभी मॉडरेट टू हार्ड शिफ्ट के बारे में देख सकते हैं कि कौन कौन से SSC MTS में मॉडरेट टू हार्ड शिफ्ट थे। तो मॉडरेट टू हार्ड शिफ्ट में आप सभी के 2 मई के फर्स्ट शिफ्ट, 3 मई के थर्ड शिफ्ट, 9 मई का थर्ड शिफ्ट, उसके बाद आप सभी का 10 मई का थर्ड शिफ्ट, 11 मई का फर्स्ट शिफ्ट, 12 मई का फर्स्ट शिफ्ट, उसके बाद आप सभी के 12 मई के सेकेंड शिफ्ट, 12 मई के सेकेंड शिफ्ट के बाद 12 मई का थर्ड शिफ्ट, 15 मई का थर्ड शिफ्ट, 16 मई का थर्ड शिफ्ट, उसके बाद आप सभी के 17 मई के सेकेंड शिफ्ट, 18 मई के फर्स्ट शिफ्ट, 13 जून के सेकेंड शिफ्ट, 13 जून का थर्ड शिफ्ट, 16 जून के फर्स्ट शिफ्ट, 19 जून के सेकेंड शिफ्ट, उसके बाद आप सभी के 19 जून के थर्ड शिफ्ट, 20 जून के फर्स्ट शिफ्ट, 20 जून का सेकेंड शिफ्ट, उसके बाद 20 जून का थर्ड शिफ्ट। तो ये सभी शिफ्ट आप सभी के मॉडरेट टू हार्ड शिफ्ट थे। अब आप सभी हार्ड शिफ्ट के बारे में देख सकते हैं कि SSC MTS exam में कौन कौन से हार्ड शिफ्ट थे। तो हार्ड शिफ्ट में आप सभी के 3 मई के फर्स्ट शिफ्ट, 4 मई का फर्स्ट शिफ्ट, 4 मई का थर्ड शिफ्ट, उसके बाद 9 मई का फर्स्ट शिफ्ट, 10 मई का फर्स्ट शिफ्ट, उसके बाद 19 मई का फर्स्ट शिफ्ट, उसके बाद 13 जून का थर्ड शिफ्ट, 13 जून के थर्ड शिफ्ट के बाद आप सभी के 14 जून के फर्स्ट शिफ्ट, 14 जून के सेकेंड शिफ्ट, 15 जून के सेकेंड शिफ्ट और 16 जून के सेकेंड शिफ्ट। तो ये सभी शिफ्ट आप सभी के SSC MTS exam के हार्ड शिफ्ट थे। तो आप सभी ने सभी शिफ्ट के बारे में देखा कि SSC MTS exam में कौन से इजी शिफ्ट थे, कौन से इजी टू मॉडरेट शिफ्ट थे, कौन से मॉडरेट शिफ्ट थे, कौन से मॉडरेट टू हार्ड शिफ्ट थे एवं कौन से हार्ड शिफ्ट थे। तो अब चलिए जानते हैं कि इजी शिफ्ट वाले के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद कितने नंबर बढ़ सकते हैं, इजी टू मॉडरेट वाले के, मॉडरेट वाले के, मॉडरेट टू हार्ड वाले के और हार्ड शिफ्ट वाले के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद कितने नंबर बढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले इजी शिफ्ट की बात करें तो इजी शिफ्ट वाले कैंडिडेट के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद 0 से 3 नंबर तक बढ़ सकते हैं। उसके बाद इजी टू मॉडरेट शिफ्ट वाले कैंडिडेट की बात करें तो इजी टू मॉडरेट शिफ्ट वाले कैंडिडेट के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद 3 से 6 नंबर तक बढ़ सकते हैं। मॉडरेट शिफ्ट की बात करें तो मॉडरेट शिफ्ट वाले कैंडिडेट के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद 6 से 9 नंबर तक बढ़ सकते हैं। उसके बाद मॉडरेट टू हार्ड शिफ्ट की बात करें तो मॉडरेट टू हार्ड शिफ्ट वाले कैंडिडेट के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद 9 से 12 नंबर तक बढ़ सकते हैं। उसके बाद हार्ड शिफ्ट की बात करें तो हार्ड शिफ्ट वाले कैंडिडेट के नॉर्मलाइजेशन होने के बाद 12 से 15 नंबर तक बढ़ सकते हैं। तो अगर आपके एग्जाम इजी शिफ्ट में हुए तो 0 से 3 नंबर, इजी टू मॉडरेट में हुए तो 3 से 6 नंबर, मॉडरेट में हुए तो 6 से 9 नंबर, मॉडरेट टू हार्ड में हुए हैं तो 9 से 12 नंबर, उसके बाद हार्ड शिफ्ट में हुए हैं तो 12 से 15 नंबर तक आपके नॉर्मलाइजेशन होने के बाद बढ़ सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। SSC MTS exam के लेटेस्ट जैसे और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।